हेलो एवरीवन, मैं आपका GS मेंटर आपके अपने YouTube channel GS adda with PC में आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं और एक बार फिर से आपके सामने प्रेजेंट हूं। जो कल अपन ने चैप्टर पढ़ा था परमाणु भौतिकी का फर्स्ट पार्ट, उसी का अपन आज मैं सेकंड पार्ट लेकर आपके सामने प्रेजेंट हूं। तो फ्रेंड्स, आपसे इतना सा कहूँगा कि चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आप वीडियो को अगर अंत तक वॉच कीजिएगा, शुरू से अंत तक वॉच कीजिएगा, जिससे आप जान पाएंगे कि मैंने आपके सामने क्या कंटेंट प्रस्तुत किया है और आप उसमें से कितना क्या नॉलेज रखते हैं। तो फ्रेंड्स, इतना कहूँगा, जो मेरे जितने भी न्यू साथी वीडियो को देख रहे हैं वो चैनल को विद बेल आइकन बटन अवश्य सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे आने वाले जितने भी वीडियोज हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप अपने GS नॉलेज को बहुत ज़्यादा गेन कर सकें। तो बढ़ते हैं अपने चैप्टर की ओर। सबसे पहले आज अपन बात करते हैं अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग के बारे में कि अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग क्या होता है। तो फ्रेंड्स, इसको अपन जान लेते हैं, इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है। तो फ्रेंड्स, जानते हैं कि रदरफोर्ड जो अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग है वो क्या कहता है। तो अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग के बारे में सबसे पहले जो वैज्ञानिक थे रदरफोर्ड, तो रदरफोर्ड ने क्या किया था, उन्होंने एक सोने की पतली पन्नी पर एक अल्फा कणों की बौछार कर एक प्रयोग किया। उस प्रयोग को उन्होंने क्या नाम दिया, अल्फा कण, अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग नाम दिया था। क्या नाम दिया था, अल्फा कण प्रकीर्णन नाम दिया था। तो इसके आधार पर उन्होंने ये बताया था फ्रेंड कि जो अल्फा कण प्रकीर्णन पर उन्होंने सबसे पहले एक सोने की पतली पन्नी ली और उस पतली पन्नी के ऊपर उन्होंने अल्फा कणों की बौछार करवाई। बौछार करने के दौरान उन्होंने देखा कि उनमें से अधिकतर कण तो क्या थे, अधिकतर कण तो अल्फा पन्नी से अपविचलित हुए, पारगमन हो गए, यानी कि उससे बिना विचलित हुए हुए सीधे ही क्या हुए, आगे की ओर निकल गए। लेकिन कुछ कोण कोण से विचलित हो गए और अल्प मात्रा में एक कण आपतित दिशा में पुनः लौट आए। यानी कि उसने देखा कि जब उसने उस सोने की पतली पन्नी पर उन्होंने अल्फा कणों की बौछार की तो कुछ कण तो बिना विचलित हुए सीधे ही उस पन्नी को पार करके आगे की ओर निकल गए। कुछ कण ऐसे थे जो कुछ एक विशेष कुछ कुछ कोण कुछ के एंगल के ऊपर विचलित हो गए और कुछ अल्प मात्रा में ऐसे कण थे जो आपतित दिशा में पुनः अपनी स्थिति में जिस स्थिति में गए थे उसी स्थिति में वापस लौट आए। तो ये कण क्या था कि ये जो कण थे ये कण परमाणु के मध्य भाग में केंद्रित धनावेश से लगे प्रतिकर्षण बल से पुनः आपतन की दिशा में लौट आए। यानी कि जो कण वापस टकरा के वापस अपनी स्थिति में वापस स्थिति में उनके क्या था कि जो उस जो प, जो परमाणु था उस परमाणु के मध्य में जो केंद्र में जो धनावेशित कण मौजूद हैं उन कणों से जो प्रतिकर्षण बल लगा उस बल की वजह से वापस क्या गए, आपतित होकर वापस अपनी स्थिति में लौट आए। तो परमाणु में धनावेश समरूप से वितरित होकर मध्य अत्यल्प भाग जिसे नाभिक कहते हैं में केंद्रित होता है। यानी कि जो धनावेश होता है वो कहाँ हमेशा परमाणु के केंद्र में, इसको नाभिक कहा जाता है कि परमाणु का केंद्र बिंदु जहां से इनकी परमाणु की स्थिति प्रकट होती है उसके अंतर्गत हमेशा क्या होता है, अत्यल्प मात्रा में अत्यल्प भाग के रूप में क्या होता है, धनावेश समरूप यानी कि समान रूप से वितरित होता रहता है और उसको क्या कहा जाता है, नाभिक कहते हैं। ओके फ्रेंड, अब अपन बात कर लेते हैं कि इसी से रिलेटेड जो प्रधान जो विचलन है वो क्या है, तो प्रधान प्रा-, प्राचाल की बात करें तो प्रधान प्राचाल क्या होगा, बी बराबर होता है Z E square cot theta upon two upon four pi eta zero E होता है। क्या होता है कि Z E square cot theta upon two upon four pi eta zero capital E किसके बराबर होता है हमेशा बी के इक्वल। अब बी क्या है यहाँ पे, इनके उसके जो उसका जो प्रधान जिसके अंदर वो कण विचलित हो रहे हैं, जिस, जिसके अंदर वो कण गति कर रहे हैं वो होता है बी, जो अल्फा कण की एक न्यूनतम दूरी होती है। जो क्या होती है बी क्या होती है कि अल्फा कण की नाभिक से जो न्यूनतम दूरी है उसको प्रधान प्राचाल कहते हैं। तो बी बराबर क्या हो जाएगा, Z E square cot cot theta upon two equal to four pi eta zero E होता है। ओके, यहां पर आप अपन जान लेते हैं कि यहाँ पे इनकी, इनकी ये क्या चीज होती है। तो जो ईटा है, जहां पर जो बी क्या है, बी तो क्या है अल्फा कण की नाभिक से न्यूनतम दूरी, दूरी है। ई क्या है, ई एक आपतित अल्फा कण होता है। ई क्या है, आपतित अल्फा कण की गतिज ऊर्जा होती है। जबकि जेड की बात करें तो जेड क्या हो गया, जेड, जेड हो गया यहाँ पे जो लक्ष्य नाभिक होता है, नाभिक का परमाणु क्रमांक होता है, यानी कि परमाणु क्रमांक होगा, नाभिक का परमाणु क्रमांक होगा। ओके, ई की बात करें तो ई क्या होगा, इलेक्ट्रॉनिक आवेश होगा। ईटा जीरो की बात करें तो ईटा जीरो क्या होगा, निर्वात की विद्युत शीलता हो। जेड तो क्या हो गया, परमाणु क्रमांक, नाभिक का परमाणु क्रमांक हो गया। ई क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन पर आवेश हो गया, ठीक है। और ईटा जीरो क्या हो गया, निर्वात की विद्युत शीलता होती है। जबकि थीटा क्या होगा, थीटा क्या होगा, कोण होगा, जो प्रकीर्णन का कोण होगा जिसमें जो आपतित होती है वो किरणें, जो, जो कण आपतित होती है प्रकीर्णन की प्रवृत्ति, तो प्रकीर्णन कौन कौन सा होगा, थीटा होगा। ओके, फिर जिसको अपन एक देखो डायग्राम के माध्यम से समझते हैं कि ये इस डायग्राम में उन्होंने ये बताया था कि जो, जो रदरफोर्ड ने अपना प्रयोग किया, उस प्रयोग के आधार पर उन्होंने ये बताया कि जब उन्होंने इस अल्फा कण की, अल्फा कण का उसके माध्यम से किया तो उन्होंने ये देखा कि जब इस अल्फा कण के उन्होंने सोने के पन्नी के ऊपर <clears throat> टक्कर करवाई, उनकी उसके ऊपर उसका सोने के पन्नी के पतले जो कणों की बौछार करवाई, तो कुछ कण तो क्या हो गए बिल्कुल सीधे जिस स्थिति में तो उसी स्थिति में लौट गए, कुछ कण क्या हो गए एक एंगल के रूप में परिवर्तित हुए और वापस पन्नी से टकराए, लेकिन कुछ कण इससे टकरा के और वापस अपनी ही स्थिति में लौट आए। तो इस आधार पर उन्होंने ये देखा और उसके आधार पर उन्होंने बताया कि जो उसका प्रधान प्राचाल होगा वो क्या होगा, बी बराबर क्या होता है Z E square cot theta upon two equal to four pi eta zero E होता है। तो ओके फ्रेंड, आप इसको अच्छी समझ पाए होंगे। बढ़ते इसका नेक्स्ट जो अपन ने अभी अभी जाना कि इसका मान क्या होगा, तो ई तो क्या हो गया इसकी गतिज ऊर्जा, जेड लक्ष्य नाभिक का परमाणु क्रमांक, ई क्या होगा इलेक्ट्रॉनिक आवेश तथा ईटा जीरो ई की विद्युत निर्वात की विद्युतशीलता और अल्फा थीटा क्या हो गया, प्रकीर्णन कोण। ओके, अब नेक्स्ट अपन बात जो आपतित कण अल्फा कण के केंद्र से लक्ष्य नाभिक के केंद्र की दूरी कम होते हुए इसके वापस लौटने से पूर्व निकट अवस्था में हो तो डी हो, तो इस अवस्था में एक क्षण के लिए अल्फा कण विराम है, तब उसका ऊर्जा संग्रहण। कहने का मतलब सीधा सीधा ये है कि जब अल्फा कण आपतित होते हैं उस नाभिक के केंद्र से टकराते हैं तो उस समय उनकी दूरी क्या होती है, कम होते हुए इसके जो वापस लौटने से पूर्व जो निकटतम अवस्था में अगर डी होता है यानी उसकी दूरी निश्चित होती है, तो इस अवस्था में एक क्षण के लिए जो अल्फा कण विराम अवस्था में माना जाता है। ओके, तो विराम अवस्था में माना जाएगा तो उस स्थिति में जो, जो ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या था, ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या कहता है कि ये कहता है कि ऊर्जा को न तो नष्ट किया जा सकता, नहीं उसके और अधिक परिवर्तित, उसके एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। ओके, ये तो इस स्थिति में डी बराबर क्या हो जाएगा, तो डी बराबर होगा वन अपॉन फोर, एक बार फिर से लिख देता हूं मैं, क्या हो जाएगा, डी बराबर हो जाएगा one upon four pi eta zero two E का होल जे डी का होल अपॉन ई होगा। ओके फ्रेंड, एक बार इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ यहाँ अच्छे से। तो क्या हो जाएगा, डी बराबर क्या हो जाएगा, one upon four pi eta zero two E का होल जेड ई का होल अपॉन ई होगा। ये क्या होगा, ऊर्जा संरक्षण के नियम से अगर अपन अल्फा किरण प्रकीर्णन प्रयोग की बात करें तो क्या हो जाएगा, डी डी बराबर क्या हो जाएगा कि one upon four pi E zero two E Z E upon E होता है। ओके फ्रेंड, तो इस स्थिति में अगर बात करें तो ये क्या होता है, अल्फा किरण प्रकीर्णन प्रयोग होता है। ओके फ्रेंड, तो आप अच्छे से समझ पाएंगे, डायग्राम को एक बार आप फिर से देखेंगे अच्छे से जान पाएंगे। ओके, तो अब अपन नेक्स्ट अपन बात करते हैं, तो नेक्स्ट है कि परमाणु संरचना के लिए विभिन्न प्रतिरूप। तो परमाणु संरचना के विभिन्न वैज्ञानिकों ने अपने अपने नए नए अपने मॉडल प्रस्तुत किए थे। उसमें से पहला है थॉम्सन प्रतिरूप, दूसरा रदरफोर्ड प्रतिरूप, तीसरा बोहर प्रतिरूप और चौथा सोमरफील्ड प्रतिरूप। इनमें से जो थॉम्सन प्रतिरूप मॉडल है और रदरफोर्ड, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम में। इनमें से हंड्रेड एंड वन परसेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि बोहर मॉडल और सोमरफील्ड प्रतिरूप है, ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो अपन जानेंगे इसके बारे में डिटेल से जानते हैं। सबसे पहले अपन बात करते हैं कि जो रदरफोर्ड प्रतिरूप मॉडल है उसके बारे में अपन जान लेते हैं कि जो रदरफोर्ड प्रतिरूप क्या है। तो जो थॉम्सन मॉडल, ठीक है, तो परमाणु विद्युत उदासीन होता है क्योंकि परमाणु का धनावेश गोले पर उपस्थित आवेश गोले में उसके इलेक्ट्रॉन के ऋण आवेश के बराबर होता है। कहने का मतलब ये है कि जो परमाणु होता है वो हमेशा क्या होता है, विद्युत उदासीन होता है, विद्युतीय उदासीन, क्योंकि जो परमाणु का नाभिक होता है उस नाभिक के अंदर इलेक्ट्रॉन और जो जो धनावेश और ऋणावेश प्रेजेंट होते हैं। ओके, कहने का मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों प्रेजेंट होते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन उसके उसके चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं। तो इस स्थिति में उनका जो आवेश होगा वो हमेशा ऋण आवेश के हमेशा कैसा होता है, इक्वल होता है, उसके बराबर होता है। ओके, तो उस स्थिति में क्या होगी, जो परमाणु का धनावेश जो है, धनावेश और द्रव्यमान संपूर्ण गोले में एक समान रूप से वितरित होता रहता है। क्यों? क्योंकि अपने को पता है कि उसके नाभिक में क्या है, धनावेश प्रेजेंट होता है और उसके उस स्थिति में उसका जो द्रव्यमान होगा वो उसके इसके ऊपर, उसके आवेश के ऊपर डिपेंड करता है। तो इस स्थिति में वो क्या करता है, उसके चारों ओर एक समान रूप से दोनों के उसका धनावेश और उसका द्रव्यमान संपूर्ण गोले के चारों रूप से वितरित रहता है। तो इसी प्रयोग के आधार पर जब थॉमसन ने एक परमाणु मॉडल के प्रतिरूप को देखा तो उन्होंने ये कहा था कि जैसे एक, एक लड्डू होता है, ठीक है, एक लड्डू होता है या तरबूज होता है या कोई, हाँ लड्डू मान लो या तरबूज मान लो, तरबूज में आपने देखा होगा कि उसके अंदर लाल जो गिरी होती है उसके बीच में काले काले बीज होते हैं। तो सेम उसी तरह के उनके वो लाल गिरी वो तो क्या हो गया, उसका क्या हो गया, द्रव्यमान हो गया, ठीक है, उसके अंदर फ्लूइड भरा है, ओके। और जबकि वो काले बीज है वो वहां पे एक इलेक्ट्रॉन आवेश का काम कर, धनावेश का कार्य कर रहे होते हैं, ठीक है। तो उस स्थिति के अंतर्गत जब उनके ऊपर जो चार्ज होगा वो चार्ज इस बात को इंगित करता है कि वो संपूर्ण द्रव्यमान उसके गोले के चारों ओर वितरित होता रहता है। तो इस स्थिति के अंतर्गत जो परमाणु एंगस्ट्रम अर्थात दस की पावर दस मीटर त्रिज्या का एक धनावेश गोला होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन बीच बीच में ऐसे वितरित होते हैं जैसे लड्डू में इलायची के या तरबूज में बीज। ओके, तो कैसे, अब इसको देखो डायग्राम के माध्यम से समझते हैं अपन। तो आपके सामने डायग्राम देख रहा है, ये क्या है, एक परमाणु है, ठीक है। परमाणु के बीच में देखो ये यहाँ पे से कहने का मतलब ये माइनस चार्ज दिखा रहा है, तो ये, ये बैल होती है, कहने का मतलब ये इसमें क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। ये तो क्या होता है, इनके ऊपर कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज होता है। जबकि इस परमाणु के द्रव्य, परमाणु के बीच में कैसा चार्ज होता है, हमेशा पॉजिटिव चार्ज होता है। तो इसीलिए इस मॉडल को, जो थॉमसन का जो परमाणु मॉडल है, इसको प्लम पुडिंग मॉडल कहा गया था। ओके, किस नाम से जाना जाता है, प्लम पुडिंग मॉडल के नाम से इसको जाना जाता है। और इसके आधार पर उन्होंने ये बताया था कि जो परमाणु को धनावेश और द्रव्यमान हमेशा संपूर्ण गोले में एक समान रूप से वितरित होता रहता है। ओके, तो इसके लिए एग्जाम्पल जैसे लड्डू में इलायची, ठीक है, या लड्डू में आपने देखा होगा जो बूंदी के लड्डू बने होते हैं उसमें लाल और हरे दाने लगे होते हैं, उसमें लाल, तो जो वो उनके इस स्थिति को दर्शा रहे हैं कि जो लाल को अपन तो लाल को तो अपन नेगेटिव मान सकते हैं और हरे को क्या पॉजिटिव चार्ज मान सकते हैं। इसी तरह अपन बात करें तरबूज की, तो तरबूज में जो लालगिरी होती है उसके बीच में काले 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 बीज होते हैं, तो वो वहाँ पे क्या है, उसके नेगेटिव चार्ज के रूप में कार्य करते हैं। तो ओके फ्रेंड, आप इस मॉडल को अच्छे से समझ पाए होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट अपन बात करते हैं इसकी कमियां, किस मॉडल की क्या क्या कमियां रह गई थी उसके बारे में अपन जान लेते हैं। ओके, तो इसकी सहायता से एक तो परमाणु की स्पेक्ट्रम की व्यवस्था नहीं की जा सकती। सबसे पहले कमी तो ये कहते हैं कि परमाणु का जो स्पेक्ट्रम होता है उसका एक निश्चित मान उसकी व्याख्या नहीं की जा सकती। दूसरा, इसकी सहायता से अल्फा कणों की प्रकीर्णन प्रक्षेत्र घटनाओं को नहीं समझाया जा सकता। इसके अलावा जो अल्फा कण होते हैं उसकी जो प्रकीर्णन की जो अवस्था होती है उसको भी स्पष्ट रूप से नहीं समझाया जा सकता। ये है थॉमसन प्रतिरूप की कमियां। ओके, नेक्स्ट अपन बात करते हैं तो नेक्स्ट अपना मॉडल है वो है रदरफोर्ड प्रतिरूप, यानी कि परमाणु रदरफोर्ड का, यानी कि रदरफोर्ड का प्रतिरूप कौन सा है। तो परमाणु का संपूर्ण धनावेश और द्रव्यमान परमाणु के मध्य में 10 की पावर माइनस पंद्रह मीटर त्रिज्या के एक छोटे भाग में केंद्रित होता है, जिसको क्या कहते हैं, नाभिक कहते हैं। यानी कि जो परमाणु का संपूर्ण धनावेश और द्रव्यमान क्या होता है, परमाणु के मध्य में प्रेजेंट होता है और उसकी त्रिज्या कितनी होती है, 10 की पावर माइनस पंद्रह मीटर होती है, जिसको नाभिक की उसको न्यूक्लियस कहा जाता है। ओके, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वर्ताकार कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं तथा 10 की पावर माइनस दस मीटर त्रिज्या के खोखले गोले में वितरित होते हैं। यानी कि जो इलेक्ट्रॉन, मैंने भी आपको तो इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, नाभिक के चारों ओर वर्ताकार कक्षा में गति करते रहते हैं, जिनकी त्रिज्या कितनी होती है, 10 की पावर माइनस दस मीटर होती है। जबकि परमाणु कैसा होता है, विद्युत उदासीन होता है, क्योंकि नाभिक का धनावेश परमाणु में उपस्थित इलेक्ट्रॉन के कुल ऋणावेश के बराबर होता है। जो भी आप मैंने आपको बताया कि जो उसका द्रव्यमान होगा उसका वो नाभिक का परमाणु का धनावेश है वो परमाणु में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों के कुल आवेश के हमेशा ऋणावेश के क्या होता है, हमेशा इक्वल होता है। ओके, तो ये तो था रदरफोर्ड परमाणु प्रतिरूप। अब जान लेते हैं इसकी कुछ कमियां। तो यह प्रतिरूप परमाणु के स्थायित्व को समझाने में असमर्थ रहा, यानी कि उसकी उसकी जो स्टेबिलिटी है, उसकी उसका जो स्थायित्व है उसको समझाने में क्या रहा, असफल रहा। ओके, दूसरी कमी यह है, इस प्रतिरूप के अनुसार परमाणु स्पेक्ट्रम सतत होना चाहिए, जबकि वास्तव में कैसा होता है, रेखीय होता है। दूसरी इस बात की स्पष्ट व्याख्या नहीं कर सकता, नहीं कर पाया कि परमाणु का अगर एक्चुअल देखा जाए तो परमाणु स्पेक्ट्रम कैसा होना चाहिए, सतत होना चाहिए, यानी कि निरंतर कड़ी के अंतर्गत होना चाहिए, लेकिन वास्तव में कैसा होता है, रेखीय होता है। ओके, तीसरी कमी यह है कि नाभिक के बाहर कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन के वितरण को नहीं समझा सका, यानी कि नाभिक के जो बाहरी कक्ष में जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं उनके फिर उनके जो वितरण को, उनके जो नीचे स्टेज है उसको समझाने में भी क्या रहा, असफल रहा। ओके फ्रेंड, तो आई होप सो आप अच्छे से समझ पाए होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट अपन अब देखो इसमें देखो इसमें इसकी स्पष्ट रूप से दिखा रखा है कि जो ये क्या है, ये क्या है कि परमाणु है, ठीक है। अब परमाणु के जो ये जो बीच का ये जो पार्ट होता है इसको फ्रेंड क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है न्यूक्लियस। क्या कहा जाता है, न्यूक्लियस कहा जाता है। और उस न्यूक्लियस के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, इसके अंदर के जो कण प्रेजेंट होते हैं उनको वो उनमें उन पर कैसा चार्ज होता है, उन पर हमेशा पॉजिटिव चार्ज होता है। कैसा चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। ओके, जबकि इसके चारों ओर जो गति कर रहे हैं ये क्या है, इन पे कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है। एक बार फिर से लिख देता हूं, इन पे कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है।
कैसा आ रहा है? नेगेटिव चार्ज होता है। तो इस स्थिति में इसके तीन का एक होता है के एल एम एन, यानी कि इस तरह से, यानी कि जो इसमें दिखा देखो दूसरे डायग्राम में देखिए कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इसके चारों वर्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते रहते हैं, ठीक है। और इसको इसके स्पेक्ट्रम में चार कक्ष होते हैं, एक होता है के एल एम और एन होता है, यानी कि जो ये पार्ट होता है के एल एम और एक होता है एन। इस तरह से इनको चार स्पेक्ट्रम के रूप में इसको प्रदर्शित किया जाता है। ओके फ्रेंड, तो ये होता है रदरफोर्ड परमाणु प्रतिरूप। तो आप समझ पाए होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं अक्ष किरणों की, कि अक्ष किरणें क्या हैं। तो अपने को पता है कि फ्रेंड्स, मैंने आपको पिछले चैप्टर में पढ़ाया था प्रकाश वाले में कि जो अक्ष किरणें होती हैं वो हमेशा विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। कैसी होती है? हमेशा विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। ये क्या करती हैं? ये विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के पराबैंगनी तथा गामा किरण क्षेत्र के मध्य स्थित होती है। इनकी स्थिति की बात करें कि कहाँ पर प्रेजेंट होती है, तो ये हमेशा जो विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम होता है उसके पराबैंगनी तथा जो उसका गामा किरण क्षेत्र होता है उनके मध्य में प्रेजेंट होती है। कौन? एक्स किरणें। ओके, तो जो ये एक्स किरणें होती हैं कहाँ प्रेजेंट होंगी? यानी कि जो चुंबकीय स्पेक्ट्रम होती है उसके पराबैंगनी और उसके जो गामा होती है। ओके, इनकी तरंग दैर्ध्य परास तो इनकी तरंग दैर्ध्य परास कितनी होती है? जीरो जीरो पॉइंट कितनी होती है? जीरो पॉइंट वन एंगस्ट्रम से कितनी होती है? सौ एंगस्ट्रम तक होती है। यानी कि आप तरंग दैर्ध्य परास की बात करें तो कितनी होगी? जीरो पॉइंट वन एंगस्ट्रम से सौ एंगस्ट्रम तक होती है। जबकि बात करें इनकी <clears throat> आवृत्ति परास की, तो आवृत्ति परास होती है इसकी दस की पावर दस की पावर सोलह हर्ट्ज से कितनी होती है? दस की पावर अठारह हर्ट्ज होती है। कितनी होती है? दस की पावर सोलह हर्ट्ज से दस की पावर अठारह हर्ट्ज होती है। ओके फ्रेंड, तरंग दैर्ध्य परास तो कितनी होगी? जीरो पॉइंट एक एंगस्ट्रम से सौ एंगस्ट्रम तक होती है। जबकि आवृत्ति परास कितनी होती है? दस की पावर सोलह हर्ट्ज से दस की पावर अठारह हर्ट्ज की आवृत्ति की आवृत्ति की क्या क्या होती है? हर्ट्ज होती है। तो जबकि ऊर्जा परास की बात करें तो ऊर्जा परास कितनी होगी? सौ इलेक्ट्रॉन वोल्ट से दस हजार इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। कितनी होती है? सौ इलेक्ट्रॉन वोल्ट से दस हजार इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। तीनों आपको याद रखनी है। अगर तरंग दैर्ध्य एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य परास पूछी जाए तो तरंग दैर्ध्य परास होती है वो कितनी होती है? जीरो पॉइंट एक एंगस्ट्रॉम से सौ एंगस्ट्रम होती है। ओके, आवृत्ति परास की बात की जाए तो आवृत्ति परास होती है दस की पावर सोलह हर्ट्ज से दस की पावर अठारह हर्ट्ज होती है। और ऊर्जा परास की बात की जाए तो ऊर्जा परास होगी सौ इलेक्ट्रॉन वोल्ट से दस हजार इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट, इनकी कठोरता इनकी तरंग दैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती और आवृत्ति की हमेशा क्या होती है? समानुपाती होती है। यानी कि स्टेबिलिटी की बात करें, किरणों की स्टेबिलिटी की बात करें तो इनकी स्टेबिलिटी होती है वो हमेशा उनकी तरंग दैर्ध्य की तो क्या होगी? व्युत्क्रमानुपाती होगी, जबकि आवृत्ति की क्या होती है? हमेशा समानुपाती होती है। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट है, अक्ष किरणें विद्युत व चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित नहीं होती हैं। हमेशा अक्ष किरणें होती है वो कभी भी विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित नहीं होती। ये गैसों को आयनित कर देती हैं, ये फोटोग्राफी प्लेट को प्रभावित करती हैं, ये प्रदीप्तशील पदार्थों पर आपतित होने पर चमक उत्पन्न करती हैं। तो ये थे इनकी कुछ विशेषताएं कि हमेशा ये विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित नहीं होती हैं, ये हमेशा इनकी कठोरता तरंग दैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती, जबकि आवृत्ति की क्या होती है, समानुपाती होती हैं। ये गैसों को आयनित कर देती हैं, ये फोटोग्राफी प्लेट को प्रभावित करती हैं और ये प्रदीप्तिशील पदार्थ पर क्या होती हैं, वो उत्पन्न आपतित होने पर क्या करती है, चमक उत्पन्न करती हैं। ओके, तो ये इसकी कुछ विशेषताएं होती हैं। तो फ्रेंड्स आप अच्छे से समझ पाए होंगे। नेक्स्ट पर बात करें तो वो होता है जो अक्षकिरण स्पेक्ट्रम होता है। तो अक्षकिरण जो स्पेक्ट्रम होता है फ्रेंड, उसको हमेशा वो कैसी की स्थिति में उसमें ऊर्जा जो सतत आवृत्ति और ऊर्जा की अक्षकिरण उत्पन्न होती है, तो ऐसे स्पेक्ट्रम को क्या होता है, सतत स्पेक्ट्रम, किरण स्पेक्ट्रम कहा जाता है। जो सतत अक्ष किरणें होती हैं वो लक्ष्य पदार्थ के परमाणु क्रमांक जेड के ऊपर डिपेंड नहीं करती हैं। ओके, तो इसीलिए जो है स्पेक्ट्रम की तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति होती है वो हमेशा उसका जो विभवांतर होता है उसके ऊपर डिपेंड करती हैं। ओके फ्रेंड, तो आई होप सो आप अच्छी समझ पाए होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो thank you friends, thanks for listening and watching this video. तो दोस्तों कैसा लगा आपको आज का कंटेंट? क्या वाकई में आपको लगता है कि आज का कंटेंट आपके, आपके किसी भी फैमिली मेंबर या किसी फ्रेंड्स की जो कंपटीशन एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो सकता है? तो आप इसे अपने ज़्यादा जितने भी सोशल मीडिया ग्रुप है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब इससे इतना सा होगा कहीं ना कहीं उनको अच्छा लगेगा, वो आपको थैंक्स कहेंगे और मेरा भी एक छोटा सा मैसेज आप लोगों तक पहुँच पाएगा। तो आज के लिए इतना फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट इनसे रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज हैं उनके साथ में। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।